हेलो, यहां join कर लो बेटा जल्दी से, यहां join कर लीजिएगा बेटा। आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों इस क्लास के माध्यम से Total Knee Replacement के बारे में। और Total Knee Replacement पढ़ने से पहले बेटा आप नी जॉइंट के एनाटॉमी समझेंगे और फिर उससे रिलेटेड मसल और टेंडन्स के बारे में सीखेंगे। फिर हम उस नी जॉइंट को रिप्लेस करेंगे और रिप्लेस करने के बाद में पोस्ट ऑपरेटिव क्या नर्सिंग केयर की जरूरत होगी, ये क्वेश्चन हम सोल्व करेंगे। तो क्लास बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है और क्लास को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा बेटा। चलिएगा बात करता हूं प्यारे बब्बर शेरो नी रिप्लेसमेंट। और अच्छा, मैं आपसे पूछ रहा था बात कि कल का सुपर लेक्चर जो हमने टोटल हिप रिप्लेसमेंट वाला लिया था, I hope आपने सबने वो क्लास प्रिपेयर कर लिया होगा। उसके बाद मैंने रोज एक सफलता क्विज आपके लिए free of cost mock test start किया हुआ है, जिससे कि आपकी प्रैक्टिस को और स्ट्रांग किया जा सके। तो प्यारे बच्चों, सफलता क्विज जो है वो हम लोगों की तैयारी को और पावरफुल बना देता है। यानी लेक्चर के साथ यदि अगर आप रोज अपने आप को एसेस कर रहे हो, एवेल्युएट कर रहे हो, तो काफी बेहतर प्रिपरेशन आप कर रहे हो, ऐसा हम कह सकते हैं। क्योंकि दोस्तों मॉक टेस्ट की हमारी लाइफ में बहुत ही बड़ी यूजफुलनेस होती है। मॉक टेस्ट से हम अपने आप को ये चेक कर पाते हैं कि मैं कितने गहरे पानी में हूं, मेरी तैयारी किस लेवल तक जा रही है, इस बात का अंदाजा हम लोगों को हो जाता है। तो दोस्तों सफलता क्विज कल का जो मैंने लिया था वो किस किस स्टूडेंट ने दिया था, पुट योर आंसर प्लीज। कौन कौन ऐसा स्टूडेंट है जो रोज सफलता क्विज दे रहा है और कल का सफलता क्विज किसने दिया था? करीब 74 नंबर का सफलता क्विज आपका इस NORCET वाला चल रहा है। तो दोनों एक्टिविटी साथ में है, एक तरफ सुपर लेक्चर है और साथ में सफलता क्विज है। रोज इस तरह से हमें प्रिपरेशन करना है।
दोस्तों यदि अगर आपने टेस्ट दिया था तो कितने मार्क्स आपके आए थे, share please. Yes very good, काफी स्टूडेंट्स टेस्ट दे रहे हैं, that is great news for us. तो बेटा याद रखिएगा, अगर आपने टेस्ट दिया था तो जस्ट शेयर योर स्कोर, अपना स्कोर आप शेयर करिएगा। प्यारे बब्बर शेरों याद रखिएगा, कठोर परिश्रम कभी भी विफल नहीं होता है। उम्मीद और विश्वास का छोटा सा बीज खुशियों के विशाल फलों से बेहतर होता है और शक्तिशाली भी। यदि मनुष्य को सीखना चाहे तो उसकी प्रत्येक भूल कुछ ना कुछ सिखा देती है। दोस्तों याद रखिएगा, हम अगर हमारी जिंदगी में आगे बढ़ना चाहें तो हमारी हर भूल हमें जिंदगी में कुछ नया सिखाती है और हमारी इन्हीं भूलों को हम अगर सुधार करते हुए चलें तो एक दिन डेफिनेटली हम बहुत परफेक्ट इंसान बन सकते हैं। जो भी काम हम कर रहे हैं उस काम के अंदर बस जरूरत होती है हम लोगों को हमारी खुद की भूल से हमें सीखने की। अगर हम हमारी भूल से डे बाय डे सीखते जा रहे हैं और उन्हें सुधारते जा रहे हैं, इंप्रूव करते जा रहे हैं, तो निश्चित ही एक दिन हम सक्सेसफुल व्यक्ति बन जाएंगे। क्योंकि याद रखना प्यारे बच्चों, लक फैक्टर इतना काम करे या ना करे, लेकिन कठोर परिश्रम डेफिनेटली आपको रिजल्ट दिला के जाता है। तो माय डियर स्टूडेंट्स, आप सबको मैं यही कहूंगा एज अ मेंटर कि आप अपनी जो गलतियां हैं, जैसे आज आपने टेस्ट नहीं दिया या क्लास नहीं अटेंड की या नोट्स नहीं बनाए, जो भी आपकी प्रीवियस डे के अंदर आपने मिस्टेक किया है, उस मिस्टेक को आप सुधारते चलो और आगे बढ़ते चलो। यह पैटर्न अगर आप फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली आप एक बहुत अच्छे तरीके से और बहुत सिंपल वे में आप वो अचीव कर लेंगे जिसके लिए यू आर ड्रीमिंग टुडे। प्यारे बब्बर शेरो, गुड मॉर्निंग यू ऑल, कैसे हैं आप लोग? देखिए बेटा, <clears throat> फर्स्ट ऑफ ऑल हम नी जॉइंट के बारे में बात करेंगे तो नी जॉइंट का एनाटॉमी हम देखेंगे, फिर नी जॉइंट के मसल्स देखेंगे, उसके लिगामेंट्स के बारे में बात करेंगे और फिर हम उसी जॉइंट का आर्थ्रोप्लास्टी करेंगे, Total Knee Replacement करेंगे और फिर उसके बाद post operatively which care you needed उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो क्लास बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है गाइस, लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। देखिएगा, सबसे पहले हम बात करते हैं बेटा नी जॉइंट का एनाटॉमी।
तो नी जॉइंट से रिलेटेड फोर बोन्स होते हैं दोस्तों। सबसे पहला ये फीमर है, फिर टिबियो है एंड फिबुला है और एक पटेला बोन है। ये चारों बोन्स मिलकर के जो जॉइंट का फॉर्मेशन करती है उस जॉइंट को नी जॉइंट बोला जाता है। दोस्तों याद रखिएगा यहां पर दो लिगामेंट्स मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं जो नी जॉइंट की बोन्स को आपस में कनेक्ट करते हैं। तो कौन कौन से हैं? लेटरल कोलेटरल लिगामेंट और medial collateral ligament. Both are collateral ligaments that connect the, what is the ligament? तो लिगामेंट होता है दोस्तों which connect the bone to bone. Bone to bone connect करने वाली इस टिश्यू को हम लिगामेंट कहते हैं और बोन टू मसल कनेक्ट करने वाली इस टिश्यू को हम कहते हैं बेटा टेंडन। तो टेंडन और लिगामेंट्स जो होते हैं दोनों ही कनेक्टिव टिश्यू है। क्या है बेटा? Connective tissue. और कनेक्टिव टिश्यू में किस प्रकार के कनेक्टिव टिश्यू होते हैं? तो ये होते हैं बेटा स्पंजी कनेक्टिव टिश्यू या फिर एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू। अंडरस्टैंड बेटा? तो ligament and tendons are the areolar connective tissue या स्पंजी कनेक्टिव टिश्यू। बेटा याद रखिएगा, दूसरी बात करता हूं तो ये आपको मैंने लोअर एक्सट्रीमिटी का पूरा डायग्राम दिया हुआ है। अब हम देखेंगे लोअर एक्सट्रीमिटी से रिलेटेड कौन सी मसल्स इनसे रिलेटेड होती है जो लोअर एक्सट्रीमिटी की बोन्स को मूवमेंट करवाती है। तो देखिएगा ध्यान से, यहां पर आप देख रहे हैं ये वो मसल्स हैं दोस्तों, ये वाला जो सबसे हिप एरिया का, बटॉक्स एरिया का जो मसल्स है वो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे। तो इस मसल का नाम होता है ग्लूटियस मीडियस। दोस्तों फिर बटॉक्स का एरिया है, इसका जो मेन मसल है वो है ग्लूटियस मैक्सिमस। फिर एक मसल होता है दोस्तों मीडियल साइड में, यानी थाई के मीडियल साइड में पाए जाने वाले इस मसल का नाम होता है अडक्टर मैग्नस। दोस्तों इसी के नीचे एक मसल होता है जिसका नाम होता है ग्रेसिलिस मसल। थाई के लेटरल में एक मसल होता है प्यारे बब्बर शेरों, और इस मसल का नाम होता है वेस्टस लेटरलिस मसल। यहां एक थाई में मिडिल एरिया में बाइसेप फेमोरिस है और इधर थाई के मीडियल साइड के अंदर सेमी टेंडिनस मसल होता है और सेमी मेम्ब्रेनस मसल होता है। तो थाई के मीडियल साइड में आपको दो मसल्स याद रखने हैं, सेमी टेंडिनस और सेमी मेम्ब्रेनस। क्रिस्टल क्लियर है दोस्तों। नी जॉइंट से रिलेटेड दो मसल्स आपको याद करना है, एक होता है क्वाड्रिसेप मसल और दूसरा होता है बच्चों हैमस्ट्रिंग मसल। क्या होता है? Hamstring muscle. These are the meniscus, this is the anterior cruciate ligament और this is the patellar tendon और this is ligament fibula meniscus. ये फीमर है, ये टिबिया है। These are the anatomically we are know that कि इनसे मिलकर के हमारा नी जॉइंट बना हुआ है।
प्यारे बब्बर शेरो, आप जब कभी भी नी का ऑर्थ्रोप्लास्टी करेंगे तो ऑर्थ्रोप्लास्टी करने का पर्पस होता है नी जॉइंट के अंदर जो भी प्रॉब्लम्स हैं, इन्फेक्शन है, इन्फ्लामेशन है, स्टिफनेस है या कोई इंफ्लामेटरी डिसऑर्डर है, आर्थराइटिस है, इन डिसऑर्डर्स को डायग्नोस करने के लिए we just do the arthroscopy. तो ऑर्थ्रोप्लास्टी करने से पहले हमें करना होगा ऑर्थ्रोस्कोपी, और ऑर्थ्रोस्कोपी से हम आइडेंटिफाई करेंगे कि, कि इस जॉइंट के अंदर प्रॉब्लम क्या है। क्लियर है बेटा? यानी जॉइंट के अंदर कौन सा डिसऑर्डर है। तो ऑर्थ्रोस्कोपी करने के लिए हमें उस जॉइंट को एनेस्थेटाइज करना होगा लोकल एनेस्थेसिया से। देन उसके बाद आप क्या करेंगे, एक निडल इंसर्ट करेंगे और निडल के साथ अटैच होगा बेटा कैमरा। क्या अटैच होगा? कैमरा। वो कैमरा कंप्यूटर की स्क्रीन पर हमें पूरे नी जॉइंट के इंटरनल ऑर्गन्स को, इंटरनल पार्ट्स को इवैल्यूएट करके डायग्रामेटिक फॉर्म में दिखाएगा। इसी प्रोसीजर को हम कहते हैं ऑर्थ्रोस्कोपी। क्रिस्टल क्लियर है बेटा? ऑर्थ्रोस्कोपी किसे कहते हैं? Pooja, Sunil, Riya, Keshav, Harsh, I hope you understand बेटा। क्लियर है बात? ध्यान से समझते रहना। अंडरस्टैंड? हर्ष बेटा ध्यान दे पढ़ाई पे। मैं कहता हूं बेटा ये है ऑर्थ्रोस्कोप, और इस ऑर्थ्रोस्कोप के अंदर लगा होता है कैमरा और लाइट का एक सोर्स। अंडरस्टैंड बेटा? ये होता है कैनुला और ये होता है ऑर्थ्रोस्कोपिक इंस्ट्रूमेंट, और इस प्रकार से हम करेंगे जॉइंट का ऑर्थ्रोस्कोपी। दोस्तों याद रखना, अब आता है यदि अगर किसी को आर्थराइटिस वाली प्रॉब्लम है और जॉइंट्स के अंदर फ्रिक्शन होने लगा है, नी जॉइंट डैमेज हो गया है, तो आइए इसका करते हैं ऑर्थ्रोप्लास्टी। तो दोस्तों याद रखना, पहले हम जानेंगे कंपोनेंट्स के बारे में कि ऑर्थ्रोप्लास्टी के कंपोनेंट्स क्या-क्या होते हैं। तो चलिएगा कंपोनेंट्स की बात करता हूं। तो ये है दोस्तों फीमर। सबसे पहले फीमर को हम शेप करते हैं, इस तरह से फीमर का शेप बनाया जाता है। ऑर्थ्रोप्लास्टी कैसे होगा समझते हैं। फीमर को कट करके और उसका शेप बनाया जाता है, डैमेज पार्ट को हटाते हैं, और फिर ये है फीमोरल कंपोनेंट जो फीमर के इस शेप्ड वाले पार्ट के ऊपर हम फिट करेंगे। जैसे ये फीमर है तो फीमर को कट करके शेप में लाते हैं और फिर इसके ऊपर फीमोरल कंपोनेंट ऐसे फिट करेंगे। क्लियर है बेटा? ये है टीबिया, और ये टीबिया का हमने शेप बना दिया है और टीबिया को कट करके इसका शेप बना करके, और याद रखना बेटा इस पर दूसरा होता है टीबियल कंपोनेंट जो टीबिया में फिट हो जाएगा इस प्रकार से। क्लियर है? ऐसे फिट हो जाएगा। फिर होता है बेटा ये थर्ड पटेला बोन, और पटेला को भी कट करके हमने शेप, शेप कर लिया है, शेप में लेके आ गए, यानी डैमेज पार्ट को हटा दिया है, और उस डैमेज पार्ट की जगह थर्ड कंपोनेंट होता है पटेलर कंपोनेंट।
तो याद रखना, Total Knee Replacement करने के लिए बेटा तीन कंपोनेंट्स हम लोग मेंटेन करेंगे और तीन बोन्स को हम शेप करेंगे। तीन कौन-कौन सी बोन्स होंगी? तो फीमर होगी, पटेला होगी और टीबिया होगी। अंडरस्टैंड बेटा? याद रखना ये बात, क्योंकि आप जब जवाब दोगे उसमें फिबुला भी आप कर सकते हो। तो क्वेश्चन लिखिएगा, क्वेश्चन लिखिएगा। क्वेश्चन क्या है मेरा? क्वेश्चन है मेरा कि which of the following bones are needed to shape. Question लिखिए बेटा, which of the following bones, which of the following bone, uh, bones are shaped to do total knee replacement. पहला ऑप्शन है बेटा फीमर ओनली, सेकंड ऑप्शन है femur, tibia, fibula and patella. Second option है, थर्ड ऑप्शन है बेटा femur and tibia, fourth option है बेटा मेरा none. What is the correct answer for this question? Put your answer. बच्चों क्या जवाब देंगे आप? यदि अगर ये क्वेश्चन आपके AIIMS के एग्जाम में मैं पूछता हूं तो आपको उत्तर क्या लिखना है बेटा? जवाब आप दीजिएगा, पुट योर आंसर। तो प्यारे बब्बो शेरो, this is very most important question कि जब कभी भी Total Knee Replacement किया जाता है तो कौन सी बोन्स को शेप करने की आवश्यकता होती है। Great, you are answering great guys, very good, शाबाश। तो याद रखिए प्यारे बच्चों, <coughs> femur, tibia and patella, these are three bones required to shape in case of the total knee replacement. C option is the correct. Understand beta? Fibula is not involved. Fibula include नहीं होगा. Only we need to shape the tibia, femur and patella. Crystal clear हो गया है। Good morning बेटा, good morning.
नेक्स्ट देखिएगा आप, अब हम करते हैं जॉइंट्स की बात। तो सबसे पहला देखिएगा बेटा, ये है आपका डिजीज्ड वाला जॉइंट, जिसके अंदर रूमेटॉइड आर्थराइटिस या ऑस्टियोआर्थराइटिस या कोई भी आर्थराइटिस हो जाए या इंजरी हो जाए और जॉइंट डैमेज हो चुका है। तो जॉइंट अगर डैमेज्ड है तब जाके आपको आर्थ्रोप्लास्टी करना पड़ेगा नी जॉइंट का। <clears throat> तो देखते हैं bones cut and shaped, bone को कट किया जाता है और शेप किया जाता है, ये देख लीजिएगा आप, अंडरस्टैंड। बोन को कट करने के बाद, शेप करने के बाद में यहां पर फेमोरल कंपोनेंट, टीबियल कंपोनेंट और फाइनली, अ, अ, टीबियल कंपोनेंट, फिबो और पटेलर कंपोनेंट, और प्लास्टिक का स्पेसर होता है बीच में और एक मेटल प्लेट होती है। और इस प्रकार से करते हैं बेटा अपन Total Knee Replacement। दोस्तों याद रखना, जब कभी भी Total Knee Replacement होगा तो नी रिप्लेसमेंट के बाद एज अ नर्सिंग ऑफिसर आपकी जिम्मेदारी होगी कि पेशेंट को किस प्रकार से passive range of motion exercise करवाए जाएं। तो passive range of motion exercise आपको नहीं करवाने हैं। आजकल एक मशीन आती है जिससे passive range of motion exercise होता है। तो passive range of motion exercise जब हम करवाएंगे तो उसमें कुछ बातें हम लोगों को ध्यान रखना होता है। कौन-कौन सी बातें होगी बेटा सर्जरी के बाद? तो एक तो साइकिल, कितने साइकिल पेशेंट को करवाना है। ये जो मशीन आप देख रहे हैं, this equipment is just used to maintain the passively range of motion exercise in the joints, especially in the knee joint. Understand बेटा, क्रिस्टल क्लियर है बात? अरे भाई बोलो बब्बर शेरों। तो passive range of motion, continue passive range of motion exercise का जो मशीन है उसके माध्यम से हम पेशेंट के जॉइंट की मोबिलिटी को, फ्लेक्सिबिलिटी को, फ्लेक्शन को, इन सब को मेंटेन करने की कोशिश करेंगे। जॉइंट के अंदर स्टिफनेस ना आए, मसल्स के अंदर टेंडरनेस ना हो। So we need to maintain the passive range of motion exercise. तो ड्यूरेशन आपको सबसे इंपॉर्टेंट यहां पर मैनर करता है। Second thing is that number of cycles, कितनी बार एक्सरसाइज करवाना है, this is the very important phenomena. Understand guys. अब एक बात, जब कभी भी passive range of motion exercise आप करवाएं तो उससे पहले आप पेशेंट को एनाल्जेसिक दे दीजिएगा। पहला, एडमिनिस्टर एनाल्जेसिक। क्या बेटा? तो पहली बात याद रखिएगा, जब कभी भी आप passive range of motion exercise करवाएं तो we need to administer analgesic. Analgesic हम इसलिए दे रहे हैं because we need to control the pain. Understand guys?
दूसरी बात होती है passive range of motion. Continue passive range of motion exercise करते समय आपको इंपॉर्टेंट होगा नंबर ऑफ साइकिल्स कितने, you need to document the number of cycles. Second, you need to document the duration of exercise. Understand बेटा? बच्चों याद रखना, passive range of motion exercise जब हम पेशेंट को दे रहे होते हैं तो this is very very most important. जब आप पेशेंट को सर्जरी के बाद असेसमेंट करेंगे तो आपको यह भी पता होना चाहिए, कई लेक्चर्स के अंदर मैं आपको बता चुका हूं, न्यूरोवैस्कुलर असेसमेंट जब आप सर्जरी के बाद पेशेंट का चेक करेंगे और कंफर्म करेंगे कि किसी नर्व को इंजरी तो नहीं हो गया है, तो न्यूरोवैस्कुलर असेसमेंट्स जब भी कभी हम किसी क्लाइंट का करते हैं तो we need to assess the 5 P's of the patient. और पिछले लेक्चर्स में हम बता चुके हैं आपको कि न्यूरोवैस्कुलर असेसमेंट करने के लिए हम क्या असेस करते हैं बेटा, 5 P's। अंडरस्टैंड? आफ्टर सर्जरी जब पेशेंट रिकवर हो जाएगा और जब आप उसे डिस्चार्ज का प्लान कर रहे हो तो डिस्चार्ज प्लानिंग करने पर पेशेंट को किस डाटा के बेसिस पर डिस्चार्ज किया जाएगा। तो याद रखना, यहां एक बात आपको डिस्चार्ज में आपको याद रखना है, तो which is most important assessment during discharge, when the client, when the client start to do, start to do the flexion of joint more than 90 degree. यदि अगर बिना पेन के, बिना किसी प्रॉब्लम के पेशेंट आपका अगर जॉइंट को 90 डिग्री से ज्यादा अगर फ्लेक्शन कर पा रहा है, then your patient is ready to discharge. तो डिस्चार्ज इंस्ट्रक्शन जो होगा दोस्तों, डिस्चार्ज किसके आधार पर होगा, तो we assess the flexion in the joint. तो डिस्चार्ज प्लानिंग जब आप करेंगे नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट पर रह करके, तो व्हाट यू विल असेस, तो न्यूरोवैस्कुलर असेसमेंट्स करेंगे just after the surgery, then patient recover, uh, within, uh, 10 to 15 days, then you are planning for the discharge, then discharge will be planned on the basis of the किसके आधार पर होगा। अरे बब्बर शेरों याद रखना बेटा, When you observe that if the your patient is just do the flexion in the joint more than 90 degree, then now you can plan the discharge for your patient, is ready for the discharge from hospital, is ready to go his home. Yes or no guys? So this is very very most important question. तो हमें ऐसे छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट्स पे ध्यान देना होगा, एक-एक टॉपिक्स को स्ट्रॉन्ग करना होगा बेटा। मैंने हमेशा कहा है कि अगर लक के भरोसे आप बैठे हुए हैं तो मत बैठिएगा, और रोज भगवान को जाके अगर आप ये कह रहे हैं कि भगवान जी आप मेरा सिलेक्शन करवा दीजिएगा, तो ये सफिशियंट नहीं है बेटा। मैंने कहा start to do the efforts. Efforts ही एक ऐसी चीज है जो आपको सिलेक्ट करवाएगा। और हमेशा मैं कहता हूं बेटा कि एफर्ट्स में कोई कमी मत छोड़ना। अंडरस्टैंड? आप चाहे पढ़ाई में कितने भी वीक क्यों ना हो, ये कोई मैटर नहीं रखता है, कोई मायने नहीं रखता है। मैंने बड़े-बड़े ब्रिलियंट स्टूडेंट जो है ना वो सड़कों पे घूमते हुए देखे हैं। बड़े-बड़े ब्रिलियंट, अच्छे-अच्छे ब्रिलियंट स्टूडेंट, हमने सब तरह का स्टूडेंट टच किया है। अच्छे-अच्छे ब्रिलियंट स्टूडेंट आज सड़कों पे घूम रहे हैं, आम का ठेला लगा रहे हैं। अंडरस्टैंड बेटा? और एक बहुत कमजोर स्टूडेंट था जिसको कुछ नहीं आता था, जिसपे दुनिया हंसती थी, उसका मजाक बनाते थे कॉलेज के अंदर, स्कूल के अंदर। आज वो जॉब में है, बहुत अच्छी पोस्ट पे है। बस उसने क्या करा, उसने अपनी इंसल्ट को पॉजिटिव लिया, नेगेटिव नहीं, और अपनी इंसल्ट को अपनी ताकत बनाया। और बच्चों मैं यही कहता हूं आप सबसे भी कि अगर आपकी कोई इंसल्ट करता है या आप पढ़ाई में बहुत कमजोर हैं तो होने दो, ये चिंता का विषय नहीं है। जब तक यहां चोट नहीं लगेगी ना, तब तक इंसान उठकर खड़ा नहीं होता है। बिना चोट लगे आज की, आज का इंसान इतना पावरफुल नहीं है कि बिना चोट लगे वो समझ जाए। अगर इंसल्ट होती है होने दो, उससे आपको जो मोटिवेशन मिलेगा ना वो आपकी ताकत होगा। और आज मैंने ऐसे ऐसे स्टूडेंट्स देखे हैं कि जो बहुत वीक थे, कुछ नहीं आता था, लेकिन आज गवर्नमेंट जॉब के अंदर है। केवल उन्होंने उस इंसल्ट से मोटिवेट होकर के और स्टार्ट किया एफर्ट्स। और याद रखना दोस्तों कि बड़े बुजुर्ग बोल के गए, महान व्यक्ति कह के गए कि करत करत अभ्यास के जड़मती होई सुजान। अंडरस्टैंड? अभ्यास करने से एक बिल्कुल कमजोर स्टूडेंट भी बहुत सुजान हो सकता है, मतलब बहुत ब्रिलियंट हो सकता है। You just start to do the efforts if you want to achieve the great things in your life.
I always say you that guys, efforts never waste, hard work never waste. If you are just doing the hard work today, definitely in future you will get a great success. Result hand to hand नहीं आता है। अरे हमने जब फर्स्ट क्लास के एग्जाम दिए थे ना, दसवीं क्लास के एग्जाम दिए थे ना बेटा, तब बारह महीने तक बिना सोचे समझे पढ़ाई की थी, तब जाके बारह महीने में रिजल्ट आया था। तो ये तो जॉब है बेटा, वो तो दसवीं क्लास थी, दसवीं क्लास से कोई जॉब नहीं लगता है। तो जब टेंथ क्लास में आपने इतना पेशेंस रखा, इतना धैर्य रखा है और आप चलते गए। एक विद्यार्थी जो है ना बेटा, उसकी लाइफ में याद है आपको, जब पढ़ाई करता है तो पहली क्लास से लेकर के बारहवीं तक पढ़ाई करता है, यानी जिंदगी के पंद्रह साल उसने वहां खर्च किए हैं। किस लिए कर रहा था? यहां आने के लिए, इस स्टेज पे पहुंचने के लिए। तो पहली क्लास से लेके यूकेजी, एचकेजी, एचकेजी से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक पढ़ा, यानी पंद्रह साल उसने उसकी जिंदगी के खर्च किए हैं। देन उसके बाद वो व्यक्ति कॉलेज लाइफ में एंटर करता है, फिर चार से फाइव ईयर वो स्पेंड करता है वहां पर। टोटल कितने साल हो गए दोस्त? अट्ठारह से बीस साल खर्च किए हैं आपने। अट्ठारह से बीस साल इंतजार करा है यहां आने के लिए, इस स्टेज पे आने के लिए। और आज जब आप उस स्टेज पे खड़े हैं भाई, अब तो बस आगे मंजिल है, दिखना शुरू हो जाना चाहिए। और जब हम जिंदगी के उस मोड़ पर आ चुके हैं जिसके मंजिल बहुत नजदीक है, तो हम वहां पे बहुत एफर्ट्स लगाते हुए यहां पहुंचने के लिए बेताब थे, और जब पहुंच गए तो हम धैर्य खो दें। अरे ऐसा होगा क्या? नहीं होना चाहिए भाई। अब तो केवल बहुत नजदीक आप मंजिल के आ चुके हो, अब तो केवल आपके बीच में एक एग्जाम है बेटा, जिसमें आपके हाथ में वो जॉब होगी जिसका आप रोज सपना देखते हो। तो अब तो एफर्ट्स की जो क्वांटिटी है ना, ताकत है ना, वो बढ़ानी है, बढ़ानी, डीमोटिवेट नहीं होना है। एफर्ट्स की ताकत अब तो और बढ़नी चाहिए बेटा, कम नहीं होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि अरे वो अट्ठारह साल जो मैंने खर्च किए हैं, वो अट्ठारह साल का कुछ महत्व तभी जाकर के होगा बेटा जब मैं इसे आज साकार कर दूंगा। और वो जिंदगी का सबसे बड़ा बेवकूफ व्यक्ति होता है जो निरंतर चल रहा है, सौ किलोमीटर चलना है उसको, निन्यानवे चल चुका है और निन्यानवे पे आकर आलस करने लगे, या निन्यानवे पे खड़ा है, उसको पता है एक कदम और चलना है, आगे मंजिल है, मेरा इंतजार कर रही है, और निन्यानवे पे से अपना रास्ता मोड़ ले, तो उससे बड़ा बेवकूफ और कौन होगा यार जिंदगी में। निन्यानवे पे तुम आ चुके हो, निन्यानवे पे आके खड़े हो भाई, थोड़े से एफर्ट अगर लगा लिए ना तो अगला आपकी जिंदगी में जॉब होगा बेटा, याद रखना। तो मेरी ये जो आज के लेक्चर में मैं ये बात बता गया आपको अचानक बात करते करते एकदम से ये सारी जो बात आपको शेयर की है मैंने दोस्तों, ये बात जिंदगी में बहुत महत्व रखती है, किसी स्टूडेंट की लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंस रखती है, उसको मोटिवेट करने के लिए और उसको सही डायरेक्शन बताने के लिए। तो दोस्तों आज हम वहां खड़े हैं जिसमें एक कदम अगर हम और चल लेंगे ना तो आगे हम सक्सेस पा लेंगे। क्लियर है प्यारे बब्बर शेरों? तो चलिएगा, again I am just moving for the topic. तो when the client start to do the flexion of the joint, तो this is the point you will ask, you will plant during the discharge. तो ये है बेटा Discharge planning. अंडरस्टैंड? तो I hope you understand everything now. चलिएगा अब हम बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। तो नंबर वन, फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्त, 36 year old client undergoes the arthroscopy and of the knee for the diagnosing and treating chronic joint pain. Patient को काफी दिनों से जॉइंट्स में दर्द रहता है, ठीक नहीं हो रहा है, जॉइंट पेन होता है और आप करने वाले हैं इसका आर्थ्रोस्कोपी। अच्छी बात है भाई, कर देंगे। Which information is most appropriate to teach the client before arthroscopy procedure? Arthroscopy procedure से पहले आप पेशेंट को क्या सिखाओगे, बताइए बेटा। वेरी इंपॉर्टेंट, AIIMS मार्क कर दीजिएगा बेटा, काफी इंपॉर्टेंट है। अगर आप मेडिकल के एग्जाम देने जा रहे हैं, चाहे आप डॉक्टर हैं या नर्स हैं, और अगर आप मेडिकल के एग्जाम देने जा रहे हैं, एफएमजी देने जा रहे हैं, मेडिकल ऑफिसर देने जा रहे हैं, नर्सिंग ऑफिसर देने जा रहे हैं, तो you need to learn this class, you need to learn my all super lectures guys. You need to what information is most appropriate to teach the client before the arthroscopy procedure. Arthroscopy procedure से पहले हमें पेशेंट को क्या सिखा देना चाहिए? फॉर ऑप्शंस दे रहा हूं, sign and symptom of arthritis, technique for using the crutch, adverse effect of the drug therapy, the need to balance the rest and exercise. मुझे पता था कि मेरे सवालों के जवाब देना इतना आसान नहीं होता है, बहुत कठिन होता है, लेकिन फिर भी आपने कोशिश की, इसके लिए मैं आप सबको सल्यूट करता हूं प्यारे बब्बर शेरों। यही कोशिश आपको एक दिन कामयाब बना देगी। लेकिन दुख की बात यह है कि कौन बनेगा VOOGLY ऑफ द डे के आज के सेशन में आपने जो आंसर किया है <laughs> वो गलत आंसर है, रॉन्ग आंसर है, और आप सबका ध्यान यहां पर ज्यादा अट्रैक्ट हो रहा है। तो मैंने कहा ना, जब स्टूडेंट क्वेश्चन सोल्व करते हैं तो वो ड्राउजी हो जाते हैं और उस ऑप्शन को ज्यादा लगाते हैं जो ऑप्शन उनको ज्यादा फैमिलियर लगता है, चाहे से वो सवाल का आंसर राइट है या नहीं है, ये बात भूल जाते हैं, लेकिन वो उस चीज को ज्यादा टिक करते हैं। <laughs> अब तुरंत आंसर चेंज कर रहे हो बेटा, तुरंत चेंज कर रहे हो। <laughs> तो देखिएगा बेटा, the need to balance rest and exercise, this is not required. But याद रखना बेटा, जब पेशेंट को ऑर्थ्रोस्कोपी करेंगे तो ऑर्थ्रोस्कोपी करने के लिए आपको पेशेंट के जॉइंट को एनेस्थीसिया भी करना पड़ेगा। यस और नो? एनेस्थीसिया करना होगा। एनेस्थीसिया के बाद में आप इंसीजन भी करेंगे। स्टिल नेक्स्ट आप देखेंगे इंसीजन भी करना होगा। यस और नो? तो बच्चों जब ये <clears throat> होश में आएगा, यानी वापस जब ये कॉन्शियस होगा, तो कॉन्शियस होने के बाद इस क्लाइंट को मूवमेंट में, चलने में प्रॉब्लम आएगी और ये गिर सकता है, क्योंकि आपने इसके जॉइंट को अफेक्ट किया है, जॉइंट को इंजर्ड किया है। इंजर्ड कैसे किया है आपको मैंने दिखाया था ना, लेक्चर की स्टार्टिंग में ही आपको मैंने सजेस्ट किया था ना। ये जो किया जा रहा है बेटा, ये है ऑर्थ्रोस्कोपी। तो ऑर्थ्रोस्कोपी जब हमने किया किसी क्लाइंट का, तो देखिए आपने क्या क्या किया। एक लाइटेड स्कोप होता है, लाइटेड स्कोप के साथ कैमरा अटैच होता है और इस प्रकार से हम जॉइंट में घुसाते हैं अंदर, और वो कैमरा जो होता है लाइटेड स्कोप होता है, वो जॉइंट के इंटरनल पूरी स्ट्रक्चर्स को फोटोग्राफी क्लिक करता है और मॉनिटर पे आपको दिखाता है। इसी प्रोसीजर को ऑर्थ्रोस्कोपी कहते हैं। तो जब हम किसी क्लाइंट का ऑर्थ्रोस्कोपी करेंगे बेटा, ऑर्थ्रोस्कोपी करने के बाद पेशेंट जैसे ही रिकवर होगा, कॉन्शियस होगा, होश आएगा, तो patient can't start to do the walk, patient चल नहीं पाएगा, गिर जाएगा। He can't bear the weight on the affected joint, affected joint के ऊपर वो वेट बियर नहीं कर पाएगा। तो when the client conscious, he can't, he can't bear weight on affected joint, affected joint पर वेट बियर नहीं कर पाएगा। And so a nursing officer's responsibility is to train the patient how to use the crutch. Just you need to train your patient before arthroscopy. Arthroscopy किसी का भी होना है तो उससे पहले बेटा हम लोगों को एज अ नर्सिंग ऑफिसर हमारे क्लाइंट को ट्रेंड करना होगा कि क्रच का कैसे यूज किया जाता है, क्रच की मदद से कैसे चला जाता है, क्योंकि जस्ट ऑर्थ्रोस्कोपी होने के बाद आप उसको नहीं सिखा सकते ये।
अरे आर्थ्रोस्कोपी होने के बाद आप उसको कैसे सिखाओगे? नहीं ना, फिर तो जरूरत होगी उसको, फिर तो यूज करना होगा। तो that is very very most important and very excellent question कि कोई भी पेशेंट का आर्थ्रोस्कोपी अगर करना है तो उससे पहले एकमात्र सिंगल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। This is very very most important responsibility कि how to use the crutch, you need to explain the technique to your patient. Crystal clear हो गया है बेटा? आई होप यू अंडरस्टैंड ना एवरीथिंग, अंडरस्टैंड ना? So the B option is the right answer in your question. Feedback करिएगा बेटा कि VOOGLY की जो क्लासेस आप पढ़ते हो उससे क्या आपके अंदर इंप्रूवमेंट आ रहा है। फीडबैक करके मुझे जरूर बताइए आप लोग कि जो सुपर लेक्चर सीरीज मैंने चला रखा है क्या उससे आप अपने अंदर इंप्रूवमेंट फील कर रहे हैं। और डेफिनेटली ये पक्की बात है कि आपने VOOGLY को चूज किया means you will be excellent in this nursing profession. आपने दुनिया का सबसे बेहतरीन प्लेटफॉर्म चूज किया है और ये आपकी समझदारी बहुत ही फायदा आपको दिलाएगी एग्जाम्स के अंदर। क्लियर है बेटा? इंप्रूवमेंट हो रहा है ना? टू यूनिट्स में आपकी प्रिपेयर करवा चुका हूं, आज अपनी ये यूनिट भी कंप्लीट हो जाएगा, फिर हम नेक्स्ट चैप्टर शुरू करेंगे। अंडरस्टैंड? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा बेटा, the nurse is assessing a client's left leg for neurovascular changes following a total left knee replacement. एक पेशेंट है और उसका लेफ्ट नी रिप्लेसमेंट हुआ है। लेफ्ट नी रिप्लेसमेंट होने के बाद आपको करना है बेटा न्यूरोवैस्कुलर चेंजेस के लिए assessment. Which of the following are expected normal findings? आपको बताना है कि न्यूरोलॉजिकली कौन सी फाइंडिंग्स ऐसी एक्सपेक्टेड फाइंडिंग्स हैं, दे शुड बी नॉर्मल। तो आपको ये फाइंड आउट करके बताना है कि सर्जरी के बाद कौन-कौन सी नॉर्मल न्यूरोलॉजिकल फाइंडिंग्स हैं। फर्स्ट ऑप्शन है, मल्टीपल ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है, एमआरक्यू बेस्ड क्वेश्चन है, मल्टीपल रेस्पॉन्स क्वेश्चन है दोस्तों। फर्स्ट है reduce oedema of the left knee, skin warm to touch, capillary refill response, move the toes, pain absent, pulse on the left leg weaker than the right leg.
Hazrat Bilal, love you sir from Pakistan. Sir आपकी लेक्चर बहुत ही अच्छी होती है। थैंक यू बेटा हजरत बिलाल, थैंक यू। और आपका बहुत हार्दिक स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल के अंदर। और हम चाहते हैं कि आप जो है वो बेहतर से बेहतर एजुकेशन सिस्टम के साथ पढ़ करके और अपने आप को एक नॉलेजेबल कैंडिडेट बनाएं, एक नॉलेजेबल नर्सिंग ऑफिसर बनाएं, ट्रेंड नर्सिंग ऑफिसर बनाएं, स्किल्ड नर्सिंग ऑफिसर बनाइएगा। और thank you again, most welcome in our class. Hi hi Priya. अच्छा प्रिया, पहली बात तो ये हुई कि पढ़ने का मन करता है, शाबाश बेटा, बहुत अच्छी बात है प्रिया। हाय, क्लियर है बेटा? तो देखिएगा बच्चों, आपको जवाब देना है न्यूरो और vascular changes, neuro and vascular combinedly I am asking you both two things. First is that when we assess the patient after the total left knee replacement, what are the normal expected findings? दोस्तों, reduced edema of the left knee, skin warm to touch, right option. Capillary refill response should be less than 3 second, right option. Move the toes, toes move कर रहा है, right option. Pain absent, pain absent नहीं होगा, पेन होगा। Pulse on the left leg weaker than the right leg, normal finding नहीं है। अंडरस्टैंड दोस्तों? तो your right answers are the 2, 3 and fourth options are the correct. ईमानदारी से बताना कितने लोगों ने यही ऑप्शंस लगाए थे। दोस्तों जब कभी भी हम न्यूरो, अ, पोस्ट ऑपरेटिव असेसमेंट करेंगे जॉइंट के, तो हमें कलर चेक करना होगा। क्या चेक करना होगा बेटा? कलर देखना आप, वार्मनेस देखना जॉइंट के अंदर, अंडरस्टैंड। नेक्स्ट देखना आप कैपिलरी रिफिल टाइम चेक करना आप, कैपिलरी एकता बेटा समझना, अभी समझाऊंगा वापस से। एडिमा चेक करना है, टेंशन चेक करना है मसल्स के अंदर, ओके, पेन का लेवल चेक करना है, सेंसेशन चेक करने हैं बेटा। सारे असेसमेंट देख लो आप क्या क्या चेक करते हैं अपन सर्जरी के बाद। सेंसेशन चेक करते हैं, पैरेस्थेशिया देखेंगे कि पैरेस्थेशिया तो नहीं है ना, अंडरस्टैंड। मोटर रेस्पॉन्स देखेंगे, यानी कि मूवमेंट्स वगैरह हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, और फाइनली हम पल्स चेक करेंगे। तो हमसे जो क्वेश्चन पूछ रहा था एग्जामिनर, वो ये क्वेश्चन कर रहा था कि एक क्लाइंट है जिसका, अ, Total Knee Replacement हुआ है और आफ्टर सर्जरी आप नर्सिंग ऑफिसर हैं और आप पेशेंट का न्यूरोवैस्कुलर असेसमेंट करने के लिए गए हो। तो अब आपको ये पहले पता होना चाहिए ना कि क्या-क्या एक्सपेक्टेड नॉर्मल फाइंडिंग्स होनी चाहिए, जिससे आप ये कंफर्म कर पाएंगे कि कोई भी डैमेज इस क्लाइंट को नहीं है। अंडरस्टैंड? तो नॉर्मल फाइंडिंग्स हमें इस क्वेश्चन के अंदर बताना था। अब सबसे पहली बात है reduced oedema of the left knee, ये भी हो सकता था लेकिन इसको हम नहीं लेंगे। एडिमा जो है दोस्तों ये हम न्यूरोवैस्कुलर में इंक्लूड नहीं करेंगे, चेक करेंगे हम, असेस करेंगे, लेकिन reduced oedema that is not a great finding. Second, मैंने स्किन फील किया जॉइंट का, तो that should be warm. Warm skin ये इंडिकेट करता है कि blood supply is good, so this is a normal finding. Capillary refill time, capillary refill time आप उसके नेल बेड को दबाएंगे तो नेल बेड को प्रेस करने पर ये नेल बेड वापस से थ्री सेकेंड, टू से थ्री सेकेंड के अंदर अंदर फिर से वापस रेड हो जाना चाहिए, इसका कलर जो है वो रिटर्न हो जाना चाहिए। तो it means capillary refill time is also normal, understand. So it, this is a good, um, assessment after surgery indicating the proper neuro, uh, proper vascular circulation in the affected joint. Move the toes, they indicate the proper nerve supply is a great or normal finding. Pain absent, ये क्या एक्सपेक्टेड है? सर्जरी के बाद पेन नहीं होगा, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता ना। एक्सपेक्टेड फाइंडिंग नहीं है। एक्सपेक्टेड हम ये करके जाएंगे कि अगर भाई सर्जरी हुआ है तेरे को तो दर्द तो थोड़ा बहुत होगा ही होगा, ऐसा ही बोलेंगे ना। तो पेन एब्सेंट होगा, that is not expected, understand बेटा, इसलिए हम ये टेक नहीं करेंगे। Pulse on the left leg weaker than the right leg, ये एक्सपेक्टेड है क्या? जब आप किसी की नॉर्मल चेकिंग करने जा रहे हो, असेसमेंट करने जा रहे हो, तो क्या आप ये एक्सपेक्ट करते हो क्या अफेक्टेड लेग में जो पल्स है वो कम आना चाहिए और, अ, नॉर्मल लेग के अंदर ज्यादा आना चाहिए? नहीं ना, आप तो यही एक्सपेक्टेशन रखते हैं ना कि दोनों लेग्स के अंदर जो पल्स है वो नॉर्मल ही होना चाहिए, इक्वल ही होना चाहिए। तो दिस इज नॉट एक्सपेक्टेड। एक था बेटा, अब बताओ मुझे आप, क्वेश्चन क्रिस्टल क्लियर है, आपको समझ में आ गया है, इसलिए this is not a right option. So we tick only the three options in this question, option number 2, 3 and 4. I hope you understand बेटा, क्रिस्टल क्लियर है। चलिए शाबाश, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बेटा, A 60-year-old client with osteoarthritis is scheduled to undergo the knee arthroplasty in which an artificial joint will replace the natural knee joint. A continuous passive range of motion exercise machine will be used postoperatively. What is the purpose of what is the purpose of continuous passive range of motion machine? आपको लेक्चर की स्टार्टिंग में हमने ये मशीन दिखाया था कैसा होता है। ओके, तो passive range of motion exercise machine that the nurse should explain while teaching the client. Dear student, first option CPM machine is used to strengthen the leg muscles. CPM machine is used to relieve the foot swelling. CPM machine is used to reduce surgical pain. CPM machine is used to restore joint function. What is the purpose of using? Question is very important. Mark करिए दोस्तों कि CPM machine को यूज करने का मेन पर्पस क्या होता है। This is very very most important question. Mark कर लीजिए आप आने वाले एग्जाम के लिए इस क्वेश्चन को। दोस्तों CPM मशीन जो होता है, passive range of motion machine जो हम यूज करते हैं, उसमें उसको यूज करने के पीछे हमारा जो मेन एम होता है ना, वो मेन एम होता है दोस्तों, we want to restore the joint functions. Understand? Joint functions को रिस्टोर करने के लिए CPM मशीन यूज किया जाता है। तो just to restore the joint function. Crystal clear हो गया बेटा? आपसे पूछा था कि आपको बताना था इस मशीन को यूज करने का पर्पस, और पर्पस में आपको क्या लिखना है सीधा। अब अगर आप माना कि इसके नोट्स बना रहे हो तो नोट्स में आप इतना भी बना सकते हो, CPM मशीन, आप ऐसा भी कह सकते हो, बस इतना सा लिख लें आप तो भी आपका काम चल जाएगा। पर्पस ऑफ CPM मशीन, बस इतना सा आपका क्वेश्चन है। और डायरेक्टली आंसर क्या लिखोगे, टू रिस्टोर जॉइंट फंक्शन। बस इतना सिंपल वे में आपका एक ही सेकंड के अंदर आपका सारा काम हो जाएगा। अंडरस्टैंड? क्लियर है बेटा? नेक्स्ट, Nurse is documenting. अब आपको बताना है कि डॉक्यूमेंटेशन में आप क्या-क्या रिकॉर्ड करेंगे। Client progress while using a CPM machine, which assessment data are essential to include? Dear student, जब CPM machine patient use करेगा तो कौन सी फाइंडिंग्स होंगी जो हमें नोट करनी होती है, इंपॉर्टेंट फाइंडिंग्स क्या होंगी? तो डियर स्टूडेंट, पेशेंट प्रोग्रेस को, जॉइंट प्रोग्रेस को लेकर के what are the most important findings that should be documented by a nursing officer? First option दिया है हमें degree of flexion, number of cycle and condition of the suture around the incision. Degree of flexion, number of cycle और amount of the time the client use the machine. Degree of flexion, number of cycle, characteristic of the drainage from the wound. Degree of flexion, number of cycle and the presence and the quality of the arterial pulse. Charanjit Singh, hi Charan, thank you beta. Best explanation, thank you sir, you really MSN guru, I always inspired to you. Thank you beta, thank you. Keep inspired always and always be motivated and get your great selection in nursing competitive exams. एक नहीं दस सिलेक्शन आपको मिलेंगे, राइट बेटा। देखिएगा यहां पर जब कभी भी आप सीपीएम मशीन का यूज कर रहे हैं और आपसे एग्जामिनर ये पूछ रहा है कि सीपीएम मशीन को यूज कर रहे हैं तो क्लाइंट प्रोग्रेस को लेकर के हम कौन से डॉक्यूमेंटिंग डाटा को असेस करेंगे, एसेंशियल डाटा क्या होगा, एसेंशियल असेसमेंट्स क्या होंगे। तो प्यारे बब्बर शेरों, अच्छा चेस्ट ट्यूब ड्रेनेज प्रोसीजर की क्लास ली थी सर, आप बहुत ही अच्छा पढ़ाते हो, थैंक यू गॉड आप हमें मिले। सोनिया थैंक यू बेटा, हाय सोनिया, थैंक यू। <laughs> तो देखिए बेटा, जब कभी भी आप पेशेंट को passive range of motion machine का यूज करते हुए असेसमेंट करेंगे तो आपको सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है जॉइंट में कितनी डिग्री तक फ्लेक्शन हो रहा है, मतलब 90 डिग्री से ज्यादा होना चाहिए, इसके बेसिस पर हम इसे डिस्चार्ज करेंगे। कितनी साइकिल पेशेंट कर पा रहा है, this is very important documenting data कि 15 साइकिल कर रहा है, 20 साइकिल कर रहा है, okay. And the amount of time, duration, कितनी देर तक वो कर पाता है, 15 मिनट करता है या 10 मिनट करता है या 20 मिनट एक्सरसाइज करता है। The client use the machine.
तो कौन सी तीन important documentation unit to? Mukesh Akki sir आपके लिए लाइन दिल से, a good teacher is like a candle, it consumes itself to light the way of for others. शाबाश बेटा, इसने बहुत अच्छी बात बोली है कि एक अच्छा टीचर वही होता है बेटा जो खुद जल करके दूसरों को रोशनी देता है। और ये काम हम आज से नहीं बरसों से करते आ रहे हैं बेटा। करीब मुझे ट्वेल्व इयर्स हो चुके हैं टीचिंग करते हुए, अंडरस्टैंड। 2004 से मैं पढ़ा रहा हूं स्टूडेंट्स को। पहले नीट पढ़ाता था और अब NURSING पढ़ाता हूं, राइट। लेकिन कंटिन्यूसली नाइन ईयर मुझे पढ़ाते हुए, नाइन टू टेन ईयर मुझे NURSING को पढ़ाते हुए हो चुके हैं, राइट। करीब मैं पढ़ा रहा हूं बेटा 2012 से, नाइन ईयर हो चुके हैं, राइट। थैंक यू, थैंक यू बेटा अक्की, हाय हाय अक्की, <laughs> हाय प्रिया, पूजा, हाय, थैंक यू बेटा, all you all are, thank you, love you, love you, thank you. तो देखिए बेटा, तीन बातें इंपॉर्टेंट होती हैं जो आप असेस करेंगे। एक तो फ्लेक्शन, अंडरस्टैंड, सेकंड आप नंबर ऑफ साइकिल, यानी कि सिंपली मैं लिखूं तो साइकिल्स, ओके, और third you need to time, understand. तो simply you need to learn about this कि इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंटेशन क्या होता है बेटा, CFT। CFT mean cycle, flexion and time. Short में आप क्या याद रखेंगे मेरे बब्बर शेरों, CFT sir, what you need to document in a patient, he is just doing the passive range of motion exercise by using the CPM machine. एक पेशेंट जो CPM मशीन का यूज करते करते हुए यूज करके CPM कर रहा है, passive range of motion exercise कर रहा है, तो nursing officer need to check या assess which of the following assessments. तो शॉर्ट में हम याद रखेंगे बेटा, क्या याद रखेंगे? रमन, थैंक यू बेटा रमन, हाय, थैंक यू। तो क्या याद रखोगे? CFT। क्या याद रखना है बेटा? CFT। याद रह जाएगा ना, सिंपलेस्ट है, documenting data CFT। I hope you understand ना। तो CFT में आप क्या जवाब दोगे? CFT यानी cycle, number of cycle, degree of flexion और द टाइम। अंडरस्टैंड? लिख के बताओ एक बार, क्या याद रखोगे? CFT। क्या याद रखोगे बेटा? CFT। वेरी गुड, शाबाश।
So the B option is the right answer in this question, guys. Understand? Next, the client has just had a total knee replacement for the severe osteoarthritis. Which of the following assessment finding should lead the nurse to suspect the possible nerve damage? अगर हम आपसे ये भी नहीं कहते हैं कि इसे Total Knee Replacement हुआ है, ओनली अगर मैं एक सिंपल सा क्वेश्चन आपसे पूछ लेता हूं कि आ, कौन सा फाइंडिंग होगा जो सीवियर नर्व डैमेज को इंडिकेट करता है, तो सिंपली एक ही आंसर होता है सब लोगों का, नमनेस। क्या आंसर होता है बेटा? नमनेस। क्योंकि we know that अगर नर्व डैमेज हो जाएगा, पॉसिबली नर्व डैमेज अगर किसी भी सर्जरी के बाद हो जाता है तो उस एरिया के अंदर क्या होता है बेटा? पैरेस्थेसिया होता है। अंडरस्टैंड? नर्व डैमेज के कारण क्या होता है? पैरेस्थेसिया होता है। And what is the paresthesia? Numbness plus tingling, this is known as the paresthesia. तो presence of the numbness and tingling at the surgical site after the surgery indicate the possibly damage the nerve. Understand बेटा? तो कभी भी इस तरह का क्वेश्चन आता है कि नर्व डैमेज को इंडिकेट करने वाला फाइंडिंग क्या है, तो you will answer paresthesia exam में हो सकता है, नमनेस हो सकता है एंड टिंगलिंग टिंगलिंग <coughs> भी हो सकता है। इस वाले क्वेश्चन के अंदर है नमनेस और इसलिए हम आंख बंद करके ये ऑप्शन टिक कर देंगे कि नमनेस ही इसका सही आंसर जाएगा। क्रिस्टल क्लियर है बेटा? आर के कटारिया, हाय, थैंक यू बेटा। Krishna, thank you. Kataria, thank you बेटा, थैंक यू। कहाँ से हो आप? Welcome in my channel, thank you. VOOGLY आपका स्वागत करता है। In the preparation for total knee surgery, a 200 pound client with osteoarthritis must lose the weight. Which of the following exercise should the nurse recommend as the best? Best recommended exercise to lose the weight. Weight loss के लिए सबसे बेस्ट रिकमेंडेड एक्सरसाइज अगर किसी को जनरली भी, जैसे आप नर्सिंग ऑफिसर हैं और आपने मेडिकल की पढ़ाई कर रखी है, तो बहुत से लोग आपके जान पहचान वाले जो हैं वो आपसे कई बार ऐसा सवाल पूछ लेते हैं कि यार वेट लॉस करना है तो सबसे बेहतर क्या होगा। उससे बोलना कि सबसे बेहतर ये होगा कि घर में कमरे कम बना और स्विमिंग पूल बना ले, राइट। घर में कमरे कम बना और स्विमिंग पूल बना ले, राइट। क्योंकि बेटा स्विमिंग पूल से बात समझ में आ गया होगा आपको <clears throat> कि वेट कम करने के लिए, वेट लॉस के लिए एक्वेटिक एक्सरसाइज जो होते हैं मोस्ट बेनिफिशियल होते हैं। अंडरस्टैंड गाइस? तो aquatic exercise are recommended exercises by a medical practitioner for the those persons they are the obese. Okay बेटा, अगर कोई भी ओबेस पर्सन मिलेगा तो आप उसको क्या सजेशन दोगे, आप बताइए।
क्लास को लाइक नहीं कर रखा है आप लोगों ने यार, क्या सजेशन देंगे बेटा आप, राइट? आप उसे सजेशन देंगे कि भाई घर छोटा हो चाहे से कमरे कम बना, लेकिन उसमें स्विमिंग पूल बना, एक्वेटिक एक्सरसाइज कर। एक्वेटिक एक्सरसाइज जो होते हैं ना, एक तो ब्रीदिंग को स्ट्रॉन्ग करते हैं बेटा, लंग्स को स्ट्रॉन्ग करते हैं। किसको? लंग्स को स्ट्रॉन्ग करते हैं, बॉडी के पूरे जॉइंट्स को स्ट्रॉन्ग करते हैं और पेशेंट की जो मसल्स है उनको स्ट्रॉन्ग करते हैं और जो कैलोरी है उसको बर्न करते हैं। तो best calorie burning exercise, calorie burning exercise, calorie burn, calorie को बर्न करने वाले बेस्ट एक्सरसाइज होते हैं aquatic. And so the C option right answer होगा। Next question, Uh, which evidence is best indication that the client who had the knee arthroplasty is recovering according to the expected outcome and no longer need the continue passive range of motion exercise? आपको बताना है कि एक पेशेंट जिसका Total Knee Replacement हुआ था और उस पेशेंट को, आ, आफ्टर सर्जरी आर्थ्रोप्लास्टी हुआ था और वो कंटिन्यूसली 10-15 दिन से, आ, passive range of motion exercise कर रहा था, तो अब आपने ऐसा कौन सा असेसमेंट फाइंडिंग उस क्लाइंट के अंदर देखा है कि आप ये डिसाइड कर देंगे कि अब इसे passive range of motion exercise की आव-, आवश्यकता नहीं है, इसका जॉइंट है वो परफेक्ट हो चुका है। तो यहाँ पर आपको मैं चार ऑप्शन दे रहा हूँ। Client has minimum pain when ambulating, client can flex the operative knee 90 degree, client can perform straight leg raising, client surgical wound is approximated. तो I already explain in the starting of this lecture कि when the client start to do the flexion of the joint more than 90 degree, ये जॉइंट है दोस्तों, ये 180 डिग्री पर है, इतना करूँगा तो this is on the 90 degree, और ये करूँगा तो 90 डिग्री से ज्यादा flexion. When in the joint you observe the flexion more than 90 degree, you can discharge your patient and you can stop the passive range of motion exercise. Crystal clear है बेटा? अरे बोलो ना यार बब्बर शेरों, मेरे शेर शेरनियों, मेरे चाँद सितारों, 90 डिग्री से ज्यादा अगर वो फ्लेक्शन करने लगा है, so you can stop the passive range of motion exercise. Next question, When preparing a client for the discharge from the hospital after the total knee replacement, nurse should include which of the following information in the discharge plan? MRQ question है, पेशेंट को डिस्चार्ज करने की तैयारी हो गई है, कौन सी फाइंडिंग्स होंगी जो आप डिस्चार्ज में असेस करेंगे, इंक्लूड करेंगे?
पहला दिया है report sign of infection to the health care provider. Pooja hi, thank you बेटा। Keep the affected leg and foot on the floor when sitting in a chair. Remove the anti-embolus stocking when sleeping. The physician, physical therapist will encourage progress ambulation with use of assistive devices. Change the dressing daily. What are the suggested, suggested instructions when you are just planning to discharge your patient? Which findings you need to include? Options में report the sign of infection. You easily understand this option, yes or no? <clears throat> कि अगर इन्फेक्शन की पॉसिबिलिटी लगती है तो आप कहेंगे पेशेंट को कि यू नीड टू रिपोर्ट। ध्यान से सोल्व करो बेटा। You need to plan the discharge for your patient. आप अपने पेशेंट के लिए डिस्चार्ज प्लान कर रहे हो और व्हाट यू नीड टू, शाबाश Subhash sir, I am good morning. सबसे पहले गुड मॉर्निंग बेटा। I am your student on VOOGLY app. Sir आप NURSING के चाणक्य हो। Thank you Subhash, thank you बेटा, लव यू। हाय सुभाष, हाय, कैसे हो? थैंक यू। चाणक्य तो बहुत बड़ी चीज़ की डिग्री आपने मुझे दे दी। आप जो ये डिग्रियां मुझको देते हो ना, गॉड फादर वाली, चाणक्य वाली, एम एस एन गुरु वाली, इतनी डिग्रियां हो चुकी है मेरे पास घर पे कि मैं क्या बताऊं आप लोगों को। बहुत आपका जो ये रिवार्ड है ना, ये बहुत वैल्यू रखता है मेरे लिए लाइफ में। आपका एक कमेंट भी मेरे लिए लाइफ में बहुत वैल्यू रखता है दोस्तों, क्योंकि टीचर की जो असली कमाई होती है ना, वो पैसे नहीं होते, फीस नहीं होती है। वो फीस तो आपके ऊपर खर्च होती है वापस से, लेकिन टीचर की असली जो कमाई होती है ना, वो होती है उसके स्टूडेंट्स का प्यार। उसके स्टूडेंट्स उसके बारे में क्या सोचते हैं, उसकी टीचिंग के बारे में क्या सोचते हैं, ये उस टीचर की सबसे बड़ी वैल्यूएबल कमाई होती है, जो हम सुंदर अक्षरों में प्रिंट करा के हमारे कोचिंग इंस्टीट्यूशन के अंदर पूरे बड़े-बड़े बैनर्स पे लिखवाते हैं। मैं और कुछ प्रिंट नहीं करवाता <laughs> सिलेक्शन भी प्रिंट नहीं करवाता, मैं बहुत कम सिलेक्शन प्रिंट करवाता हूँ। सबसे ज्यादा मैं प्रिंट करवाता हूँ आपके शब्दों को, राइट। तो देखो बेटा, <clears throat> सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट Discharge Plan करें hospital after the this should be include which of the following information is the discharge plan. तो दोस्तों Discharge Plan के अंदर कौन सी इंफॉर्मेशन आपको इंक्लूड करना है, तो याद रखिए पहली बात तो report the sign of infection to the HCP. अगर उसको लगता है कि बॉडी का टेम्परेचर एलिवेट हो रहा है या इन्फेक्शन होने की संभावना लगती है तो आप उसको स्ट्रिक्टली इंस्ट्रक्ट करेंगे कि आपको तुरंत हेल्थ केयर प्रोवाइडर से मिलना है। क्लियर है? मोहम्मद कुमार कौशिक, आपका जितना भी तारीफ किया जाए बहुत कम है sir ji. Hi Mohammad, hi, thank you बेटा, thank you, love you. God father की भी है Padmini, thank you Padmini, thank you, hi, कैसे हो आप? क्लियर? <laughs> सर आपके लेक्चर्स बहुत अच्छे हैं, thank you Praveen, thank you. तो देखो जब आप डिस्चार्ज प्लानिंग कर रहे हैं तो डिस्चार्ज इंस्ट्रक्शन में आपको ये तो हर सर्जरी के बाद ही इंक्लूड करना होता है। कोई भी सर्जरी हुआ हो उस सर्जरी का कॉमन Discharge Plan होता है, उसमें एक कॉमन बात होती है और वो कॉमन बात होती है दोस्तों report the sign of infection to the health care provider. तो NURSING Competitive Exams में जितना भी क्वेश्चंस आते हैं उन क्वेश्चंस के अंदर अगर वो सर्जिकल, सर्जरी का क्वेश्चन है, अभी जो पढ़ा रहा हूं वो सर्जरी पढ़ा रहा हूं आपको, इससे पहले मेडिसिन पढ़ा रहा था, ओके बेटा, तो सर्जरी का क्वेश्चन है <clears throat> तो आपको ये बात स्पेशली लिखना है। Keep the affected leg and foot on the floor when sitting in a chair, that is not required or not, uh, necessary to write in the discharge plan. Discharge plan में ऐसी कोई बाउंडेशन मत लगा देना उसके ऊपर, वरना उसको लेकर जिंदगी भर परेशान रहे। ऐसी कोई बाउंडेशन नहीं लगाना है बेटा। Remove the anti embolism stocking when the sleeping. जब, uh, स्लीपिंग कर रहा हो तब एंटी एम्बोलिज्म स्टॉकिंग रिमूव कर देना चाहिए। अरे भाई ये पेशेंट भी तो देखो पहले किसका है। ये पेशेंट है ऑर्थ्रोप्लास्टी यानी Total Knee Replacement का पेशेंट है। यहां पर स्टॉकिंग का क्या काम भाई, स्टॉकिंग का क्या काम यहां पर जो आप अपने Discharge Plan में इंक्लूड करोगे इसको? नहीं ना। Anti embolism stocking are always used for the DVT patients और I already explained about this, full explanation मैं आपको दे चुका हूं, पूरा theoretical complete about the DVT, fat embolism और कैसे फैट एम्बोलिज्म पल्मोनरी एम्बोलिज्म को डेवलप करता है उसका कॉन्सेप्ट भी हम आपको टीच कर चुके हैं, पढ़ा चुके हैं, तो आप प्लीज टाइम निकाल करके उसे आप देख लीजिएगा। <clears throat> अरे तुम इतनी डिग्रियां दोगे मैं किस किस की डिग्री देखूं?
God father we nice lecture, thank you Ujjwal, thank you Ujjwal Dixit, hi Ujjwal, thank you, love you बेटा। आ, आ, कौशिक, आपका शोर से क्लास देख रहा हूँ, शुरू से क्लास देख रहा हूँ सर, भंडारा क्लास से सुपर लेक्चर बाद में आए हैं। यस वेरी गुड, शाबाश। हर हर VOOGLY, घर घर VOOGLY कौशिक, थैंक यू। और, अ, लास्ट कमेंट पढ़ लेता हूँ बजरंग का। सर आप NURSING में धोनी हो, बहुत ही कूल नेचर के साथ पढ़ाते हो और शांत स्वभाव के धनी हो। अरे thank you Bajrang, thank you इतना, इतना एक्सप्लेन करने के लिए मेरे बारे में, thank you. Hi Bajrang, thank you, love you बेटा। <laughs> बहुत गजब ऑब्जर्वेशन है आपका भी, ग्रेट ऑब्जर्वेशन, राइट। देखिएगा नेक्स्ट, तो स्टॉकिंग का यहां पर कोई यूज नहीं है। The physical therapist will encourage the progressive ambulation with the use of assistive devices. अब मैंने आपको सिखाया था कि भाई असिस्टिव डिवाइस क्रच का यूज करना आपको स्पेशली इस क्लाइंट के लिए, अ, टीच करना है, क्लियर है। तो देखो बेटा, physical therapist will encourage the progressive ambulation. तो थेरेपिस्ट को प्रोग्रेसिव एम्बुलेशन के बारे में, अ, प्रोग्रेसिव एम्बुलेशन के बारे में जो, अ, जनरली, अ, एक्सरसाइज के लिए थेरेपिस्ट होगा, अ, फिजियोथेरेपिस्ट होगा, उसको रेगुलरली असेस करते रहना है, ये बात उसको बोलेंगे हम, ताकि कितना इंप्रूवमेंट आया है, कब उसको असिस्टिव डिवाइस का यूज नहीं करना है, तो that will be decided on the basis of the assessment they will be conducted by the physiotherapist. तो this is the important instruction in your discharge planning. Change the dressing <coughs> daily, dressing daily change करना ऐसी कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती है बेटा, understand. So the only two options are right answer in this question, option number 1 and 2 3 4, option number 4। Crystal clear हो गया है बेटा, option number 1 and 4 right answer. Clear, understand. Shikha और सुनील बेटा एक और बात बताता हूं, जो टीचिंग होता है ना, टीचिंग उसका मतलब ये नहीं होता है कि, अ, केवल मैं कुछ चीज लेके आऊं और आपको पढ़ा दूं, ये टीचिंग नहीं होता है। Teaching is a great magical art, और इस आर्ट का मतलब ये होता है, ये ऐसा नहीं है बेटा जैसा आप समझ रहे हो, राइट।
ऐसा नहीं है जैसा आप समझ रहे हो और आप समझ भी नहीं पा रहे हो बात को। जो लेक्चर का मतलब होता है वो क्या होता है, थोड़ा सा आपको इस बात पर ध्यान देना होगा, समझना बात को। टीचिंग का मतलब होता है बेटा कि जिसके अंदर आप मुझसे इतने इंक्लूड हो जाएं, इतने इन्वॉल्व हो जाएं कि आपको सब चीजें ऑटोमेटिक लर्न होना शुरू हो जाए। और आपने अनुभव भी किया होगा कि अगर माना कि मैं एक घंटे का लेक्चर लूं और आकर के एक घंटे अगर आपको पढ़ा दूं ना पूरा स्ट्रेट फॉरवर्ड, तो उसको टीचिंग कहते ही नहीं है, राइट। मेरी नजर में वो टीचिंग नहीं है। टीचिंग उसको कहते हैं जिसके अंदर मोटिवेशन होना चाहिए, एंटरटेनमेंट होना चाहिए, स्टूडेंट्स का एंजॉयमेंट होना चाहिए, स्टूडेंट्स की कंसंट्रेशन होनी चाहिए, स्टूडेंट्स का अटेंशन मेरी तरफ होना चाहिए। और अगर ये सब होगा ना बेटा, तो आपको समझाना बहुत आसान होगा। क्लियर है? तो आप ये ध्यान दो कि अगर सर उस चीज को कर रहे हैं ना, और सर अगर टाइम ले रहे हैं ना, तो उसके पीछे पर्पस क्या है, अंडरस्टैंड। बस आपका काम है कि आपको लर्न हुआ कि नहीं हुआ ये बताओ। आप जो हमने आपको पढ़ाया है, टीचिंग किया है, कि आपको वो लर्न नहीं हुआ है तो डेफिनेटली आप मुझे नेगेटिव फीडबैक दीजिएगा। अच्छा, कौन-कौन ऐसा बच्चा है जिसने कभी मेरी क्लास पढ़ी है और क्लास पढ़ने के बाद उसको लगा है कि, अ, लर्न नहीं हुआ? बताइए, कोई है ऐसा? बस क्लियर, अंडरस्टैंड। तो जो टीचिंग है दोस्तों, उसका रियल में हमें मतलब समझ में आना चाहिए। केवल पढ़ा देना इज नॉट सफिशिएंट, अंडरस्टैंड। और बहुत आर्ट चाहिए इसके लिए। एक डॉक्टर भी इसी से बना, इंजीनियर भी इसी से बना, साइंटिस्ट भी इसी से बना। और याद रखना।
हेलो, आवाज आ गया बेटा? चलिए, तो मैं ये कह रहा था आपसे, ये बोल रहा था कि हमारा जो ब्रेन का लर्निंग होता है ना, उसके बारे में समझो आप। थोड़ा सा आपको न्यूरो में लेके जाने की जरूरत है वापस से। हमारा ब्रेन जो चलता है ना, यानी कि जब हम लर्निंग करते हैं या कोई हमें कोई चीज को सिखाता है, अंडरस्टैंड, अगर वो कंटिन्यूअसली किसी चीज को सिखा रहा है तो हमारा जो ब्रेन चलता है ना, वो ऐसे चलता है बेटा, ऐसे चलता है, मतलब यहां सीखता है, फिर डाउन आता है, फिर सीखता है, फिर डाउन आता है, फिर सीखता है, फिर डाउन आता है। अगर ये ऐसे सिखा दिया जाए कि यहां से शुरू करूं और यहां तक आपको सिखाने की कोशिश करूं, तो पता है आपको ये टॉपिक लर्न नहीं होगा। इसका बहुत इफेक्टिवनेस होता है। क्लियर है? तो देखिएगा हमारा क्वेश्चन था, ये क्लियर हो गया यहां तक। लास्ट क्वेश्चन है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बब्बर शेरो, following a total joint replacement, एक क्लाइंट है जिसको जॉइंट रिप्लेसमेंट हुआ है, which of the following complication has the greatest likelihood of occurring? Understand? Greatest likelihood of the occurring DVT, polyuria, intussusception of the bowel and wound evisceration. Joint replacement के बाद क्या हो सकता है? बच्चों याद रखना, जब भी कभी हम कोई लॉन्ग बोन का सर्जरी करेंगे, किसका? लॉन्ग बोन सर्जरी करेंगे, तो जस्ट आफ्टर द सर्जरी, मैं बात कर रहा हूं 48 आवर के अंदर अंदर। सर आपने प्रीवियस क्वेश्चन में तो ये टिक किया ही नहीं, प्रीवियस क्वेश्चन के अंदर हमने टिक नहीं किया, क्योंकि क्यों? क्योंकि मैं आपसे बात कर रहा हूं जस्ट आफ्टर द सर्जरी। प्यारे बब्बर शेरो, within 48 hours the patient have the, but not in the discharge planning. Discharge planning हो रहा है बेटा आफ्टर लगभग 15 डेज। 15 डेज के बाद DVT के कोई चांसेस नहीं होते हैं पेशेंट को। The chances for DVT have increased after the within the 48 hour of the surgery. And you know that long bone का सर्जरी अगर हम करते हैं तो उसके कारण लॉन्ग बोन के अंदर जो फैट होता है दोस्तों, that will enter into the venous system. कहां एंटर कर जाता है? वीनस सिस्टम में एंटर कर जाता है, और ये embolus, fat embolus venous system में एंट्री करके और पल्मोनरी एम्बोलिज्म डेवलप कर देता है। तो डीप वेन्स के अंदर थ्रोम्बोसिस होने के चांसेस बढ़ जाते हैं प्यारे बब्बर शेरो। So this is the right option. Fat embolism develop होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। So this is the right option in this question. Crystal clear है ना? अरे ना संघर्ष ना तकलीफें तो क्या खाक मजा है जीने में, बड़े बड़े तूफान थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। क्रिस्टल क्लियर है बेटा? बात समझ में आ गई यहां तक? पैक कर दिया जाए, अंडरस्टैंड? लॉक कर दूं ना? यस, राइट। तो अभी तक जो भी हमने प्रिपरेशन किया है NORCET का, सारे मेरे VOOGLY और mci के सारे स्टूडेंट्स का सबका प्रिपेयर हो गया है ना बेटा?
<laughs> निखिल ने अच्छा अच्छा कमेंट था यार बेटा, <laughs> क्यों रिमूव किया? तो यहां तक लॉक कर देना। तो जितना भी हम लोगों ने यहां तक प्रिपरेशन किया है वो सब लोगों ने कंप्लीट कर चुके हैं ना, अंडरस्टैंड? क्योंकि बहुत जल्द ही कल से ही आपका नेक्स्ट यूनिट स्टार्ट हो जाएगा बेटा। ओके, अच्छा ये बताओ कौन सा स्टार्ट करें next unit? Neha thank you, बहुत ही इफेक्टिव क्लास है, थैंक यू बेटा नेहा। अच्छा नेक्स्ट चैप्टर कौन सा स्टार्ट करें, कौन सा चैप्टर आप चाहते हो अब कौन सा स्टार्ट करें? Cardiac, endocrine, respiratory, cardio, cardio, GIT, cardio, cardio, endocrine, cardio. अरे कार्डियो से तुम लोगों को इतना डर लगता है क्या? कार्डियो, न्यूरो, एंडोक्राइन और गैस्ट्रो, ये चार चैप्टर जो है ना मेडिकल सर्जिकल के अंदर, वो अपने बच्चों को सबसे सिंपल लगते हैं। <laughs> ये चारों चैप्टर सबसे सिंपल लगते हैं और खासकर पूरी एमएसएन बहुत सिंपल लगती है अपने सारे बच्चों को। <laughs> एंडोक्राइन ज्यादातर भाई इतनी खतरनाक डिमांड एंडोक्राइन और कार्डियो की है, कार्डियो और एंडोक्राइन। सर एक बार सही से पढ़ना चाहते हैं, ईयर आई अपने प-, पढ़ाने का पढ़ अब डर नहीं लगता है, याद होता है। Yes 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 Kuldeep thank you बेटा। इमरजेंसी मेडिसिन स्टडी का दो सर उज्जवल, ये सब बाद में करेंगे। स्पेशल जो टॉपिक होंगे ना अपने वो बाद में सबसे लास्ट में अपन करेंगे, जैसे ओटी हुआ, आईसीयू हुआ, एनेस्थेसिया हुआ, इमेज बेस हुए, सर्जरी हुआ, डिजास्टर हुआ, कैजुअलिटी हुआ, फायर हजार्ड्स हुए, ये टॉपिक्स जो है ना वो अपन बाद में लेंगे लास्ट में, ठीक है। हाँ ठीक है, पद्मिनी ने बिल्कुल सही बात बोली है और मैं पद्मिनी के साथ जा रहा हूँ भाई। आप सब ने बोला अच्छी बात है, लेकिन मैं पद्म की, पद्मिनी की बात से एग्री हूँ और जो मेरा मन करेगा वो मैं स्टार्ट करूंगा, क्योंकि प्रायोरिटी मुझे पता है और ज़्यादा बेहतर मैं ही आपके लिए डिसाइड कर पाऊंगा, क्योंकि आप डिसाइड नहीं कर पाओगे। आपसे ज़्यादा बेहतर मैं खुद ही आपके लिए डिसाइड कर पाऊंगा कि मुझे कौन सा चैप्टर शुरू करना चाहिए और किस चैप्टर के बाद कौन से चैप्टर को पढ़ाना चाहिए, ठीक है। <laughs> ठीक है ना? तो आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच बेटा, लव यू ऑल। अंडरस्टैंड? तो बस बहुत है आज के लिए। Thank you so much. Musculoskeletal system जो है वो आपका कंप्लीटली फिनिश हो चुका है और नेक्स्ट चैप्टर कल से वेट करो आप, कौन सा स्टार्ट होगा देखते हैं। Understand? Thank you so much. अगर आपको वाकई में लेक्चर से काफ़ी बेनिफिट हो रहा है और आपको क्लासेस बहुत अच्छी लगती हैं तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जिसने चैनल को लाइक एंड शेयर नहीं कर रखा है, लाइक करिए प्यारे मेंबर्स तेरों, सब्सक्राइब करिएगा और शेयर करिएगा। हर किसी उस नीडी स्टूडेंट को पहुंचा करके और एक पुण्य का काम करिएगा जिसको भी नर्सिंग ऑफिसर की कोचिंग करने के लिए फीस एफर्ट करने की क्षमता नहीं है, वो फीस नहीं भर सकता है, तो उस हर किसी नीडी स्टूडेंट को इस फ्री सुपर लेक्चर सीरीज जिसकी फीस लगभग टेन थाउजेंड है, इसके बारे में जरूर बताएं। Thank you so much, love you guys. हर हर VOOGLY, घर घर VOOGLY। जय हिंद, जय भारत। Thank you.